नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करने वाले हैं Fosfomycin मेडिसिन के बारे में। तो ये जो मेडिकेशन है वो खासकर ब्लेडर इन्फेक्शंस को ठीक करने के लिए यूज़ की जाती है, कि जिसको हम Cystitis कहते हैं या फिर उसको लोअर यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस कहा जाता है। तो इसको ठीक करने के लिए Fosfomycin मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है। तो उसके बारे में डिटेल में जानेंगे आज के लेक्चर में कि किस तरह से ये मेडिकेशन अपना काम करती है, कितने डोज में उसको लेना होता है, उसके साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह क्या हो सकती है। तो डिटेल में जानते हैं Fosfomycin मेडिसिन के बारे में आज के लेक्चर के अंदर। तो ऐसे समझो कि आपको डिटेल में सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं Fosfomycin मेडिसिन के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन जिसको हम phosphonic antibiotic कहते हैं, और इसके अंदर जो सॉल्ट कंटेंट है वो है Fosfomycin है तीन ग्राम जितना, और Fosirol जो है उसका ब्रांड नेम है, तो जिसका मैन्युफैक्चर जो है वो सिप्ला फार्मास्यूटिकल्स है। तो यहाँ पे अब उसकी लेबल की स्टडी हम करेंगे अच्छे से और जानेंगे कि किस तरह से ये मेडिकेशन जो है वो डिज़ाइन की गई है। तो उससे पहले हम उसके बेसिक यूज़ के बारे में समझ लेते हैं। तो ये जो मेडिकेशन है खासकर जो लोअर यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन होता है उसको ठीक करता है और उसके संबंधित जो प्रॉब्लम्स होते हैं उसको ये ठीक करता है। फिर किडनी इन्फेक्शंस के लिए ये मेडिकेशन यूज़ नहीं होती, ये आपको खास ध्यान रखना है। और कभी-कभी ये जो है वो prostate infections को ठीक करने के लिए भी प्रिस्क्राइब की जाती है। तो यहाँ पे अब उसका लेबल को हम अच्छे से समझते हैं। तो एक जो सचेट होता है कि ये जो पाउडर होता है, सबसे पहले आपको ये मैं बता दूं कि ये जो मेडिकेशन जो है वो टैबलेट नहीं है, ना ही कोई इंजेक्शन्स वगैरह है, ये पाउडर है कि जैसे ग्लूकोज का पाउडर आप पानी में डाल के पीते हैं, उसी तरह से ये पाउडर को भी पानी में डालना होता है और उससे जो सॉल्यूशन तैयार होता है वो पेशेंट को जो है वो पीना होता है। तो यहाँ पे आप अच्छे से लेबल में देखोगे तो पता चलेगा कि मेडिकेशन जो है वो Fosfomycin इसके अंदर प्रेजेंट है और तीन ग्राम जितना प्रेजेंट होता है ये एक पाउडर सचेट के अंदर, और एक्सीपिएंट जो है वो सफिशिएंट क्वांटिटी में उसके अंदर ऐड किए गए होते हैं। फिर स्टोरेज जो है वो 25 डिग्री या फिर कम टेम्परेचर पे आपको जो है उसको स्टोर करना होता है। फिर दूसरे यहाँ पे कुछ डायरेक्शन है वो हम यहाँ पे रीड करते हैं। तो यहाँ पे मैन्युफैक्चर की डिटेल आ गई कि सिप्ला जो है उसके मैन्युफैक्चर है, सिप्ला फार्मास्यूटिकल। टोटल पाउडर जो है वो आठ ग्राम जितना होता है, जिसमें से मेडिकेशन जो है वो तीन ग्राम है और बाकी जो है वो एक्सीपिएंट्स होते हैं सफिशिएंट क्वांटिटी में पाँच ग्राम जितने। फिर स्टोरेज यहाँ पे दिया है कि 25 डिग्री या फिर कम टेम्परेचर पे स्टोर करना है, बच्चों से दूर रखना है उसे, और शेड्यूल एच ड्रग होने के कारण जब भी उसको रिटेल में बेचा जाता है तो प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही उसको बेचनी होती है।
फिर यहाँ पे डायरेक्शन दी गई है कि कैसे पेशेंट जो है उसको यूज़ करे, तो वो डायरेक्शन को अब हम यहाँ पे समझते हैं। तो सबसे पहले क्या लिखा है कि ये जो पाउडर जो है वो ओरली लिया जाता है। फिर दूसरी कंडीशन कि आप आ, खाना खाने के बाद या फिर आ, खाना खाने से पहले ले सकते हैं विथ और विदाउट फूड, बट इसमें कंडीशन ये होती है कि खासकर एम्प्टी स्टमक में आप ले सकते हैं उसको। और ये जो पाउडर है कि जो तीन ग्राम मेडिकेशन है और आठ ग्राम जो टोटल पाउडर है वो जो है वो आपको 90 से लेकर 120 ml जितना पानी लेना होता है और उसके अंदर ये पाउडर को डाल के अच्छे से जो है वो डिज़ोल्व कर लेना होता है। पर ध्यान ये रखना है कि यहाँ पे गर्म पानी जो है वो नहीं लेना है और जैसे ही आप उसका सॉल्यूशन बनाते हैं तुरंत आपको जो है वो पी लेना होता है। और ये लेने से पहले अच्छे से आपको जो है वो मिक्स करना होता है ये पाउडर को और उसके बाद जो है वो आप पी सकते हैं। तो अब उसके यूज़ समझ लेते हैं डिटेल में अच्छे से। तो Lower UTI को ठीक करता है कि जिसको हम Cystitis कहते हैं या फिर ब्लैडर इंफेक्शन कहते हैं। Painful urination मतलब कि जब भी आप पेशाब करने जाते हैं आपको जलन होती है काफ़ी, बर्निंग सेंसेशन फील होता है जब भी आप यूरिन करते हैं, बार बार पेशाब के लिए आपको जाना पड़ता है जिसको हम Frequent urination कहते हैं। उसके अलावा जो Abdominal pain होता है या फिर प्रोस्टेट में इन्फेक्शन होता है, तो ये सभी कंडीशंस को ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है। तो ब्लैडर इंफेक्शन में आप देखो तो क्या होता है, यहाँ पे कुछ सिम्टम्स है कि जैसे यूरिन का कलर चेंज हो जाता है, मडी यूरिन हो जाता है मतलब कि डार्क कलर का यूरिन हो जाता है, यूरिन के अंदर जो है वो ब्लड आता है, Frequent urination मतलब कि बार बार पेशाब करने जाना पड़ता है, बुखार आता है पेशेंट को, यूरिन में से जो है वो ख़राब स्मेल आती है, Abdominal pain होता है, अच्छा फील नहीं करते आप और बर्निंग होता है जब भी आप यूरिनेशन के लिए जाते हैं। तो ये सभी कंडीशंस को ठीक करेगा ये हमारा Fosfomycin मेडिकेशन के। स्पेशली जो क्या होता है कि जो हमारा मूत्राशय होता है कि जिसको हम ब्लेडर कहते हैं, कि जहाँ पे पेशाब जो है वो जमा होता है और यह जमा हुआ पेशाब यूरेथ्रा के थ्रू हमारे शरीर में से बाहर निकल जाता है। पर जो पैथोजेंस होते हैं बैक्टीरिया, उसमें भी खासकर ये ई कोलाई बैक्टीरिया है, उसके कारण समझे कि आपको इन्फेक्शन हुआ है। तो ये बैक्टीरिया क्या करते हैं, स्पेशली आपके लोअर यूरिनरी ट्रैक्ट, स्पेशली ये जो ब्लेडर का जो एरिया है वहाँ पे इन्फेक्शंस करते हैं, वहाँ पे जो है वो सूजन आ जाती है और वो सूजन के कारण जो है वो आपको यूरिनेशन के कारण दर्द होता है, बार बार आपको पेशाब करने के लिए जाना पड़ता है और जलन भी होती है कि जब भी आप यूरिन करने जाते हैं। तो ये कंडीशंस को ठीक करने के लिए Fosfomycin मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। तो उसके डोज के बारे में हम समझे तो कितने डोज में आप उसको ले सकते हैं। तो ब्लैडर इंफेक्शन के लिए जो उसका डोज होता है कि जिसको हम एक्यूट Cystitis कहते हैं, तो तीन ग्राम जितना ये पाउडर आपको लेना होता है और सिंगल डोज रहता है ये, और सिर्फ एक ही बार आपको ये लेना होता है। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि Fosfomycin का ये जो पाउडर है, ये जो सजेस्ट है वो आपको 90 से लेकर 120 ml जितने पानी में डालना होता है और वो पानी को अच्छे से मिक्स कर लेना होता है और मिक्स करने के बाद तुरंत आपको ये जो लेना होता है और ये एक ही बार लेना होता है सिंगल डोज। और रिपीट डोज आप तभी करोगे कि जब आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट आपको सजेस्ट करते हैं। फिर बात करते हैं मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस यूटीआई की। तो उसमें ये जो डोज रहेगा तीन ग्राम हर दो या तीन दिन पे आप ले सकते हैं और टोटल तीन डोज जो है उसके लेने होते हैं। तो किस तरह से मैं आपको समझा देता हूँ कि आपको मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस मतलब कि किसी और दवाई से आपका यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन ठीक नहीं हो रहा है, तो ऐसे कंडीशन में ये मेडिकेशन से जब इसको ठीक करना है तो आप क्या करते हो कि हर दो या तीन दिन पे, तो हम मान लो कि हम हर तीन दिन पे लेते हैं ये मेडिकेशन, तो समझो कि आप दस तारीख को ये मेडिकेशन लेते हैं तो उसके एग्जैक्ट तीन दिन बाद मतलब कि आप तेरह या फिर चौदह तारीख को ये मेडिकेशन लेते हैं कि तीन दिन एग्जैक्ट गुजर जाते हैं, उसके बाद चौथे दिन पे आप ये मेडिकेशन लेते हैं, फिर उसके बाद एटीन तारीख को लेते हैं। तो इस तरह से प्रॉपर टाइम इंटरवल पे ये मेडिकेशन आप लेते हो और तीन डोज ही लेना है। तो पहला डोज आपने दस तारीख को ले लिया, दूसरा चौदह तारीख को और तीसरा एटीन को। तो इस तरह से तीन डोज आपकी हो जाएगी मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस यूटीआई के अंदर। फिर बात करते हैं prostate infection की, जिसके अंदर जो प्रोस्टेट में सूजन आ जाती है तो उसको ठीक करने के लिए भी यह प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो ऐसे कंडीशन में क्या किया जाता है कि ये मेडिकेशन जो है वो एक वीक तक ले जाती है और हर दिन तीन ग्राम जितना ये पाउडर जो है वो पेशेंट लेते हैं। तो उसमें प्रॉपर सात दिन तक आपको ये मेडिकेशन लेनी होती है और हर दिन एक डोज जो है उसका लेना होता है। अब बात करते हैं कि आ, कैसे लेना है या फिर कब लेना है। तो खासकर एम्प्टी स्टमक में लेना है, मतलब कि जब आपके पेट में कुछ खाना ना हो ऐसी कंडीशन में ये मेडिकेशन लेनी होती है। जैसे कि खाना खाने के एक घंटे पहले आप ले सकते हैं कि अगर आप खाना खाने का टाइम समझो कि आपका बारह बजे का है तो आप ये मेडिकेशन जो है वो ग्यारह बजे ले लीजिए, या फिर खाना खाने के दो घंटे बाद, मतलब कि आपने समझो कि बारह बजे आपने खाना खा लिया है तो उसके दो घंटे बाद मतलब कि दो बजे के आसपास ये मेडिकेशन ले सकते हैं, या फिर खाना खाने से पहले आप ग्यारह बजे उसको ले लेते हैं। तो इस तरह से जो है वो ये मेडिकेशन लेनी होती है। फिर बात करते हैं कि अगर आप रात को लेते हैं तो किस तरह से लेना होता है कि आ, सोते समय आप लेते हैं और ख़ास कर ये रखना है कि आपका ब्लेडर जो है वो खाली हो, तो ऐसे कंडीशन मतलब कि आप यूरिन करने के लिए जाते हैं और यूरिन करके आने के बाद सोने से पहले आप ये मेडिकेशन को ले सकते हैं। और ध्यान ये रखना है दूसरा कि जब भी आप ये मेडिकेशन ले रहे हैं तो उस समय के दौरान आपको पानी जो है वो ज़्यादा पीना है कि जिससे अच्छे से ये मेडिकेशन जो है वो अपना काम कर सके। आगे ध्यान रखते हैं कि कैसे ये मेडिकेशन जो है वो अपना काम करती है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है। तो ये मेडिकेशन क्या करती है, बैक्टीरिया के अंदर जो उनके सेल वॉल होती है उनके सिंथेसिस को इनहिबिट कर देता है कि चाहे वो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है या फिर ग्राम नेगेटिव, तो दोनों बैक्टीरिया के अंदर जो उनकी सेल वॉल होती है उनकी सिंथेसिस को नहीं होने देता और उसके लिए जो स्पेशली जो एंजाइम होता है सेल वॉल सिंथेसिस के लिए, जिसका नाम है फॉस्फोइनॉल पायरुवेट सिंथेटेस जो एंजाइम होता है, उसकी एक्टिविटी को इनहिबिट कर देते हैं। तो अगर ये एंजाइम नहीं है तो ये जो सेल वॉल का जो सिंथेसिस होता है वो नहीं हो पाता और सेल वॉल ना हो बनने के कारण बैक्टीरिया जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। तो डायग्राम में आप समझोगे तो और ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा कि बैक्टीरिया जो अपनी सेल वॉल बनाते हैं कि जो पेप्टिडोग्लाइकन की बनती है, तो वो सेल वॉल बनने के लिए पूरा एक प्रोसेस का पाथवे होता है कि जो यहाँ पे एक पाथवे देख रहे हैं कि ये पेप्टिडोग्लाइकन और उसके प्रीकर्सर्स के थ्रू आगे सेल वॉल बनती है और सेल वॉल के कारण सेल की ग्रोथ होती है। पर जब ये हमारा मेडिकेशन Fosfomycin जो है वो यहाँ पे इन्वॉल्व होती है तो क्या होता है कि आगे जो पेप्टिडोग्लाइकन जो है वो नहीं बन पाता और पेप्टिडोग्लाइकन ना बनने के कारण ये जो सेल वॉल जो है उसका सिंथेसिस नहीं हो पाता और बैक्टीरियन सेल जो है वो अच्छे से अपना काम नहीं कर पाता और वो डिस्ट्रॉय हो जाता है या फिर सेल डेथ हो जाती है। तो जो बिना मेडिकेशन के सेल ग्रोथ होती थी वो मेडिकेशन लेने के बाद सेल डेथ हो जाती, जिसके कारण ये मेडिकेशन लेने के बाद आपका इन्फेक्शन जो है वो धीरे धीरे ठीक हो जाता है। अब बात करते हैं ये मेडिकेशंस के कुछ साइड इफ़ेक्ट्स की। तो सबसे पहले ये मेडिकेशन जो है वो क्या करती है कि आपको नोजिया वॉमिटिंग करवा सकती है, मतलब कि उल्टी हो सकती है, जी घबरा सकता है, सिर दर्द जैसा कुछ लोगों को फील करते हैं, कुछ लोगों को रैशेस हो जाते हैं, एनोरेक्सिया मतलब कि खाना खाने का मन ना होना, भूख कम हो जाना, कुछ लोगों को डायरिया हो जाते हैं, गैस्ट्रिक इरिटेशन फील करते हैं कुछ लोग, या फिर वजाइनल इन्फ्लेमेशन। तो गैस्ट्रिक इरिटेशन में कई बार क्या हो जाता है, एसिडिटी जैसा आप फील करते हैं या फिर खट्टी डकारें आती लगती है, पेट में गैस बनी है, ऐसा फील होता है। तो ऐसे कंडीशन में पेशेंट जो है वो एंटासिड कोई मेडिकेशन ले सकता है कि जिससे एसिडिटी या फिर ब्लोटिंग के प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। आगे बात करते हैं उसके कुछ वार्निंग्स की। तो सबसे पहले वार्निंग ये है कि अगर आपको ये मेडिकेशन की एलर्जी है तो उसको यूज़ नहीं करना है, मतलब कि किसी लोगों को हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है ये मेडिकेशन के लिए बाद, एलर्जिक रिएक्शंस हो जाती है, तो ऐसे कंडीशन में ये मेडिकेशन को नहीं लेते। फिर हेपेटिक इंजरी मतलब कि किसी का लीवर अच्छे से काम नहीं कर रहा या फिर लीवर डैमेज हो चुका है, लीवर रिलेटेड प्रॉब्लम से, किडनी के अंदर इन्फेक्शन से, ऐसे कंडीशन में भी उसको यूज़ नहीं करते। फिर अब आगे बात करते हैं प्रेगनेंसी के दौरान। तो प्रेगनेंसी कैटेगरी उसकी बी है, तो ये जो मेडिकेशन है वो क्वाइट सेफ कह सकते हैं हम प्रेगनेंसी के दौरान। पर अगर आपको प्रेगनेंसी के दौरान यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हुआ है तो आपको अच्छे से आपके गायनेकोलॉजिस्ट को पहले कंसल्ट करना चाहिए और उनकी सलाह के अकॉर्डिंग टू जो है ये मेडिकेशन लेनी होती है। आगे बात करते हैं उसके ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस की। तो अगर आप Fosfomycin ले रहे हैं तो उस दौरान समझो कि बीसीजी वैक्सीन नहीं लेनी चाहिए, सेकंड कॉलेरा वैक्सीन या फिर टाइफाइड वैक्सीन, बिकॉज ये वैक्सीनेशंस के साथ ये मेडिकेशन जो है वो ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस करती है। सेकंड मेटोक्लोप्रामाइड जो मेडिकेशन आती है उसके साथ ये आप यूज़ ना करें।
बालसालेजाइड है, प्रोबायोटिक्स है या फिर इम्यूनोथेरापी जो के लिए जो मेडिकेशंस होते हैं उसके साथ उसको कॉम्बिनेशन में कभी भी यूज़ ना करें। आगे बात करते हैं उसके कुछ अल्टरनेटिव ब्रांड्स के। तो Fosfomycin के जो अलग अलग ब्रांड है, एक यहाँ पे ब्रांड आप देख रहे हैं मोनोरोल करके एक ब्रांड देख रहे हैं, फिर फॉसिडल करके आप ये प्रोडक्ट देख रहे हैं कि जो डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी उसको मैन्युफैक्चर करते हैं। तीसरा जो आप देख रहे हैं नोवेफॉस करके आप देख रहे हैं कि जो सन फार्मा उसके मैन्युफैक्चर है। फिर किसी को पाउडर सूट नहीं हो रहा है और हॉस्पिटलाइज पेशेंट है तो उनके लिए ये इसका इंजेक्शन भी अवेलेबल होता है और फॉस्फोना करके। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि powder for solution for infusion, तो स्पेशली आईवी से ये इंजेक्शन जो है वो पेशेंट को जो है वो लगाए जाते हैं और ये पाउडर फॉर्म में आता है चार ग्राम जितना इंजेक्शन के लिए। तो इसके अंदर पाउडर आता है और उसके अंदर आपको वाटर फॉर इंजेक्शन मिक्स करना होता है कि जिससे ये इंजेक्शन जो है वो तैयार होता है। और आज की जो ब्रांड जो हमने सीखी Fosirol, तो ऐसे ही समझो कि आपको डिटेल में बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीखना है तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो good luck and all the best.